नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। आज हम बनाएंगे Elephant की एक बढ़िया से Mithila Painting या madhubani Painting। इस पेंटिंग को बनाया है मैंने A4 साइज़ के 300 GSM पेपर पे। ये मैंने sketch pad से अपना ये पेपर निकाल लिया और उसके लिए मैं ड्राइंग के लिए इस्तेमाल करनी हूँ Acrylic Paint। तो Acrylic Paint को थोड़ा सा पतला करेंगे हमेशा, ताकि आपका ब्रश या निब, आप जिस भी चीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं वो आपको अच्छा रहे, आपका फ्लो अच्छा बना रहे, कंसिस्टेंसी अच्छी होनी चाहिए पेंट की, ताकि आपका ब्रश अच्छे से मूव कर सके, आपका निब जो है वो अच्छे से मूव कर सके। आज की जो पेंटिंग बनाएंगे हम बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से बनाएंगे, इसीलिए पेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं स्केचिंग के लिए भी। हर एक चीज़ में हम Acrylic Paint का इस्तेमाल करेंगे, स्केचिंग से लेके कलरिंग तक पूरा प्रोसेस जो है हम वो Acrylic Paint से बनाएंगे। और इस तरह से सबसे पहले मैंने 1 सेंटीमीटर लगभग लगा लो बॉर्डर छोड़ा है चारों तरफ। और इसी चीज़ को आप, जैसा मैंने कहा ना, निब से भी कर सकते हो। निब जो है ये कैलीग्राफी निब जैसा होता है, उसको पेंट में डिप करके ऐसे sketch करना पड़ता है। तो आप ऑथेंटिक तरीका निब से ही है या फिर ब्रश से, तो दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हो, एक ही बात है। ब्रश जो है कन्वीनियंट है, मिल जाता है आसानी से, अगर आप ब्रश कहीं से भी ले सकते हो। ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था ये ब्रश। ये ब्रश जो है फेविक्रिल का है, साइज़ 0 का ब्रश है, Round Brush. तो इससे बहुत ही बढ़िया बारीक फाइन लाइंस आती है। एक और ट्रिक है, अगर आप ब्रश को ना ऐसे स्ट्रेट पकड़ो, जैसे आप देखो मैं जैसे sketch कर रही हूँ, स्ट्रेट पकड़ा है मैंने, स्लैंट नहीं पकड़ना है आपको, सीधा पकड़ना है ब्रश को। तो उससे ना एकदम आपको टिप से बनाना है, थोड़ा थोड़ा पेंट लेना है, ज़्यादा पेंट नहीं लेना है। ब्रश में थोड़ा थोड़ा आप लेंगे ना तो उस तरह से आपकी बहुत ही फाइन लाइन आएगी और एकदम परफेक्ट लाइन ब्रश से भी आप ला सकते हैं। तो ये थोड़ा सा एडवांस लेवल, अगर आपने बहुत सारी पेंटिंग्स ऑलरेडी बनाई हुई है, आपको थोड़ा एक्सपीरियंस है, तब आप ब्रश से डायरेक्टली sketch कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चूँकि बिगिनर हैं तो कोई बात नहीं, इस पेंटिंग को दोनों लोग कर सकते हैं, जो beginners हैं वो भी कर सकते हैं। आप ब्रश की जगह पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रैक्टिस के लिए हम पेन से कर सकते हैं। पर जो ऑथेंटिक तरीका है, अगर आप एडवांस लेवल पे हैं, आपने ऑलरेडी बहुत सारी पेंटिंग्स की प्रैक्टिस है आपको, आपने बना रखी है Mithila आर्ट, तो आप सीधा ब्रश से बना सकते हैं। तो ये आपका एक ऑथेंटिक तरीका हो जाएगा, थोड़ा एडवांस लेवल। तो ये ट्यूटोरियल दोनों के लिए, सिर्फ आपको यहाँ पे ब्रश की जगह, पेंट की जगह पेन से आपको sketch करना है अगर आप बिगनर हो और आप एक अच्छी सी पेंटिंग बनाने, बनाना चाहते हो तो। डबल लाइन, डबल लाइन नहीं भूलना है। हमने फेस बनाया Elephant का, थोड़ा सा फेस के आगे मैंने जगह छोड़ा है क्योंकि मैं वहाँ पे लोटस बनाने वाली हूँ। तो लोटस भी जो है Mithila आर्ट का बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट मोटिव है, तो इसीलिए लोटस बनाने वाली हूँ Elephant के साथ एक डिज़ाइन के तरीके से। और डबल लाइन, यहाँ पे हर जगह आपको डबल लाइन ज़रूर करनी है Mithila आर्ट में। डबल लाइन का बहुत इंपॉर्टेंस है। डबल लाइन जो होती है वो शिवा और शक्ति की लाइन होती है ये दोनों, इसीलिए हमेशा Mithila आर्ट में बनाते हैं। दूसरी इसका जो ये तो हो गया कल्चरल इंपॉर्टेंस डबल लाइन का, लेकिन अगर आप इसका प्रैक्टिकल एडवांटेज क्या होता है डबल लाइन से? ये जो डबल लाइन है इसके अंदर कलर नहीं आएगा, ये बिल्कुल वाइट लाइन दिखेगा, तो इससे आपका डिज़ाइन एकदम पॉप आउट होता है, हाईलाइट होता है। दूसरी चीज़ क्या होती है, ये आपके एक कलर और एक पैटर्न को एक दूसरे से सेपरेट करता है। चूँकि Mithila आर्ट जो है बहुत इंट्रिकेट आर्ट है, इसमें बहुत सारे पैटर्न्स, कलर्स भरते हैं, दो तरीके से बनाते हैं हमेशा, दो टेक्निक आप कह सकते हो या दो स्टाइल जो है वो हर पेंटिंग को बनाने के लिए यूज़ होता है, वो है कचनी या भरनी। कचनी में जो है हम पैटर्न्स भरते हैं किसी भी मोटिव के अंदर या किसी भी डिज़ाइन के अंदर, और ज़्यादातर लाइन से हैचिंग जो होता है वो करते हैं, ज़्यादातर लाइन से भरते हैं डिज़ाइन को, और जो भरनी होता है उसमें हम रंग भरते हैं। तो इसी तरह हम देखेंगे आगे जैसे जैसे हम करेंगे तो हमें कचनी और भरनी का इस्तेमाल करना है। तो कचनी और भरनी जो है एकदम से आपको हमेशा हर Mithila आर्ट जो भी आप बनाने जा रहे हो, किसी भी तरह की Mithila आर्ट आप बनाते हो तो कचनी या भरनी या कचनी भरनी मिक्स इस तरह से ही इस्तेमाल होता है। ज़्यादातर Mithila आर्ट में कचनी और भरनी मिक्स करके ही हम बनाते हैं, तो वही हम करने वाले हैं। सबसे पहले हम ब्लैक से sketch कर लेंगे। अधिकतर Mithila आर्ट में जो है स्केचिंग जो होती है वो ब्लैक से होती है, आउटलाइन। पर आप चाहें तो ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ ब्लैक कलर ही यूज़ करना है, आप चाहें तो आउटलाइन रेड से भी कर सकते हो, उसकी कोई मना ही नहीं है इसमें। लेकिन ज़्यादातर 99% टाइम्स ब्लैक से आउटलाइन किया जाता है और इसी तरह से डबल लाइन का इस्तेमाल होता है आउटलाइन के लिए, तो वो इम्पॉर्टेंट है। Mithila आर्ट अगर आपको सीखना है, बिल्कुल बेस से आपको सीखना है, तो इसी तरह यही सारी चीज़ों का आपको ध्यान देना है। कभी भी आप कोई भी डिज़ाइन कर रहे हो, कोई भी पेंटिंग बना रहे हो, तो ये सारी चीज़ों को आपको दिमाग में रखना है। तो ब्लैक से आउटलाइन हम कर रहे हैं और डबल लाइन कर रहे हैं। तो इसी तरह से सिंपल, देखो कितना सिंपल sketch है, कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं किया। फेस बनाया, ईयर्स बनाया। Mithila आर्ट को अधिकतर मोस्ट ऑफ द टाइम आप कह सकते हो हम साइड व्यू बनाते हैं। तो elephant का जो है ना इस तरह से साइड व्यू है, ये आप सामने से भी बना सकते हैं उसमें, लेकिन अधिकतर sketch आप देखोगे Mithila आर्ट में फेस में भी या जब भी आप बनाते हो तो साइड व्यू ज़्यादा बन देखने को मिलता है। तो ये हम साइड से बना रहे हैं। और ये जो ड्राइंग होती है Mithila आर्ट वो ज़्यादातर टू डी में होती है, टू डायमेंशन में, थ्री डायमेंशन या पर्सपेक्टिव जो है वो मिसिंग होता है। और सिंपल ड्राइंग्स होती है, सिंपल सिंप्लिसिटी जो है वो इम्पॉर्टेंट है। ज़्यादातर पैटर्न्स भरे जाते हैं, बॉर्डर्स भरे जाते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हो। जब हम elephant के लेग्स बना रहे हैं उसके अंदर भी पैटर्न्स भरेंगे, बॉर्डर्स भरेंगे। इस तरह से डिज़ाइनिंग ज़्यादा है, डिज़ाइन एलिमेंट ज़्यादा है इस कला में। तो चारों लेग वैसे ही, जैसे हमने एक लेग में बॉर्डर बनाए वैसे ही हमें चारों में बनाने हैं। और नेक के पास कोई भी एनिमल जब भी आप बनाएंगे नेक के पास दो या तीन बॉर्डर ज़रूर देंगे, आपका जितना स्पेस है उसके हिसाब से दे सकते हो। अब यहाँ जो हम कर रहे हैं वो है कचनी, तो वही आपको ध्यान देना है। ये कचनी जो हैचिंग किया हमने, लाइन किया, उसे हम कहते हैं कचनी। तो ये चीज़ आपको कुछ पॉइंट्स हैं, आप चाहें तो उसको नोट्स बना सकते हो, अभी लिख सकते हो कि कुछ पॉइंट्स जो हैं Mithila आर्ट को।
आपको जब भी बनाएंगे तो आपको याद रखना है। डबल लाइन करना है, आउटलाइन ब्लैक से आउटलाइन ज़्यादातर होता है, कचनी और भरनी का इस्तेमाल होता है जब भी Mithila आर्ट आप बना रहे हैं तो। ये सारी चीज़ें आप पॉइंट्स नोट डाउन कर सकते हैं, आपके लिए ज़रूरी है। कान में भी देखो हर एक चीज़ में ना ऐसे छोटे छोटे डिज़ाइंस, बारीक डिज़ाइन बनते हैं, तो इस तरह से आपको बनाना है। अब ये जो गोल गोल मैं बना रही हूँ ये भरनी का पैटर्न हो गया, इसके अंदर मैं भरनी करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने ऐसे छोटे छोटे गोल पैटर्न बनाए। अभी यहाँ भी पूरी तरह से डेकोरेटिव आर्ट फॉर्म है ये, इसको पूरी तरह से आपको डेकोरेट करना है तो वो इम्पॉर्टेंट है। तो इस तरह से छोटे छोटे फ्लोरल पैटर्न, फ्लोरल पैटर्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्योमेट्रिक पैटर्न, फ्लोरल पैटर्न, ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है। जब आप फ्लावर्स भी जो मैं बना रही हूँ आप देखो उसका भी एक तरीका है बनाने का। ऐसे आपने सबसे पहले सेमी सर्कल किया और उसके ऊपर लाइन लाइन खींचे और फिर कर्व से ज्वाइन किया, उस तरह से फ्लावर बनाया। तो ये सब चीज़ें बारीकी जो है आपको थोड़ा नोट डाउन करना है, थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। फिर आगे हमने ऐसे जो Elephant का ट्रंक है उसको हमेशा एक ट्विस्ट देना है Mithila आर्ट में, हमेशा वो ना आगे की तरफ मुड़ा रहेगा या अंदर की तरफ मुड़ा रहेगा, तो ये आपको ध्यान देना है। जब भी आप Elephant बना रहे हो ट्रंक को हमेशा एक झुकाव या मुड़ाव दे, देते हैं हमेशा Mithila आर्ट में। तो ये सारी चीज़ें बारीकी जो है Mithila आर्ट की ये आपको समझनी है, तभी आपका जो आर्ट है वो Mithila आर्ट बनेगा। वरना ऐसे तो आप कुछ भी मिला दोगे और कुछ भी बना दोगे तो कह दोगे ये Mithila आर्ट है, तो वो एक्चुअली ऑथेंटिक नहीं होता है। तो इसीलिए ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान देना है। कमल बन गया हमारा एक, अभी एक और छोटा सा कमल दूसरी तरफ भी निकालेंगे हम ना, ऐसे थोड़ा थीम बन गया ये आ, कमल और हाथी का एक डिज़ाइन जैसा। इस तरह से देखो जैसे ऊपर भी हमने एक फ्लोरल पैटर्न ऐड कर दिया। जब भी हम फ्लोरल पैटर्न भी बनाएंगे ना इसी तरह से सेमी सर्कल, उसके ऊपर लाइन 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 ऐसे करके चारों तरफ सेमी सर्कल के झुकाव में लाइन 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 और फिर कर्व से ज्वाइन करेंगे। ये तरीका है किसी भी फ्लोरल पैटर्न का आपको जब भी Mithila आर्ट में बनाएंगे तो, ठीक है। इसी तरह से एक यहाँ भी डाल देंगे हम ना, सुंदर लगेगा, पूरी तरह से भरा हुआ होता है डिज़ाइन, डिज़ाइंड रहता है बिल्कुल ना। ऐसे सूट भी जो आपने बनाया, जो ट्रंक बनाया, उसके ऊपर भी इस तरह से आप दो या तीन और फ्लो फ्लोरल पैटर्न ऐड कर सकते हैं। और ऊपर सूट में भी ना छो, छोटे से बॉर्डर बना दिया जो एंड है वहाँ पे, जिस हिसाब से आपका स्पेस है उस हिसाब से आप बना सकते हो। अब जैसे वहाँ पे अगर बहुत बड़ा Elephant बना रहे हो, आपके पास ज़्यादा स्पेस है, आप दो या तीन चार पाँच बॉर्डर, यहाँ भी एक और बॉर्डर ऐड कर सकते थे, तो कर दिया मैंने। तो इस तरह से आपका देखो जैसे जैसे सजा रहे हैं वैसे वैसे वो सुंदर लग रहा है। और जो मैं बोल रही थी ना दूसरा लोटस, वो भी हम यहाँ ऐड करेंगे। जहाँ जहाँ जगह है ना वहाँ पे हम एडजस्ट करेंगे। थोड़ा सा हमने जगह सो छोड़ रखा था फेस के आगे, तो यहाँ पे लोटस बनाएंगे। अब देखो ये सारी चीज़ें ब्रश से कर रही हूँ मैं, तो वही चीज़ आप यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हो। अगर आप बिगिनर हो तो आप उस चीज़ को चाहो तो पेन से कर सकते हो, ब्लैक पेन, कोई भी ब्लैक पेन आप यूज़ कर सकते हो। ज़्यादातर अगर आपको आपका लॉन्ग लास्टिंग चाहिए आपको पेंटिंग तो अगर आप ना मार्कर जैसा यूज़ करोगे ना, पतला मार्कर वन एम एम का या फिर पॉइंट फाइव एम एम का तो वो काफ़ी अच्छा आएगा। इसके लिए माइक्रॉन पेन्स का भी इस्तेमाल करते हैं कई लोग, वो भी अच्छा इफ़ेक्ट आता है। मैं पहले, बहुत पहले यूज़ करती थी स्टेडलर का जो एक परमानेंट मार्कर आता है पतला वाला, वो भी बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आता है उसका, अगर आप बिगिनर हो, आप पेन से बनाना चाह रहे हो। वरना इसको आप चाहो तो निब से बना रहे हो तो इंक में भी डिप करके बना सकते हो, अगर आपका बढ़िया वाला इंक है जो कैलीग्राफी के लिए आता है या फिर जो waterproof इंक होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि फिर आप कलर भरेंगे ना तो स्मज नहीं होना चाहिए। और सबसे बेस्ट अगर आपके पास नहीं कुछ है, ये सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं आप और फिर भी ऑथेंटिक वे में करना चाहते हैं तो Acrylic Paint, Acrylic Paint आसानी से मिल जाता है मार्केट में, और ब्लैक तो हर बॉक्स में होता ही है और ब्लैक का आपको इस्तेमाल भी करना है, तो इसीलिए उसको हमने थोड़ा पानी से घोल लिया था और इस तरह से sketch कर लिया। अब ये जो Elephant के अंदर की डिज़ाइनिंग है, जैसे मैंने कहा ना ये डेकोरेटिव है, पूरी तरह से भरा रहता है डिज़ाइन। यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, उसके ऊपर ना ऐसे नहीं होता जो रॉयल Elephant, जैसे आप देखोगे कि बहुत सजा धजा जो Elephant होता है वही हम बना रहे हैं यहाँ पे। और इस तरह से हम चारों तरफ ना ऐसे बिछा दिया, एक फैब्रिक जैसा है जो उसके ऊपर ना लटका रहता है ना Elephant के ऊपर, तो वो चीज़ हम डिज़ाइन कर रहे हैं। उसमें भी तीन चार बॉर्डर जैसा आपका स्पेस है उस हिसाब से, यहाँ चूँकि हमने दो ही बॉर्डर दिए बट आप तीन चार बॉर्डर कर सकते हो। मैं थोड़े और बॉर्डर्स यहाँ पैर में भी ऐड कर रही हूँ, जैसे जैसे आपका स्पेस हो, जितना आपका डिज़ाइन पॉसिबल हो उस हिसाब से। और हर जगह आपको डबल लाइन देनी है, वही डबल लाइन जो मैंने आपको पहले समझाया कि उससे वाइट लाइन जो आती है ना डबल लाइन की वजह से, क्योंकि हम उसमें कलर नहीं भरते, तो उससे क्या हो जाता है, आपका पॉप आउट होगा आप डिज़ाइन, जब आप रंग भरेंगे तो आपको दिखेगा वो कितना पॉप आउट होता है। सेकेंड चीज़, यहाँ पे टेल के पास थोड़ा सा डिज़ाइन, किसी भी एनिमल में ये इसकी जगह पे अगर हम डियर भी बना रहे होते तो यहाँ पे भी डिज़ाइन देते। इस तरह का फ्लोरल पैटर्न जरूर Mithila Art में ऐड करते हैं और इस तरह से सजाते हैं। अब आपको ना एनिमल्स में दो तरीके से एनिमल्स बना सकते हो। एक तो एनिमल ये हो गया जहाँ पे आपने, अ, ऐसे ऊपर से चादर दे दी, एकदम से ऐसे वाहन जैसा बना दिया, या फिर एनिमल ऐसे भी दिखा सकते हो तो उसमें ये चादर नहीं देंगे, उसकी जगह पैटर्न बनाएंगे पूरे बॉडी के अंदर, तो डिपेंड करता है। तो यहाँ पे हम एकदम से रॉयल Elephant बना रहे हैं, बिल्कुल एकदम से वो तैयार है बिल्कुल किसी को भी ले जाने के लिए, और एकदम से ड्रीमी डिज़ाइन है थोड़ा, आप देखो तो बिल्कुल दो लोटस भी बना दिए हैं जो कि थोड़ा रेलेवेंट नहीं है, पर आप बना सकते हैं Mithila Art में। ऐसा नहीं है कि लोटस को आपको सिर्फ पानी में ही दिखाना है, आप ऐसे डिज़ाइन के रूप में भी बना सकते हैं Mithila Art में लोटस को। यहाँ पे जो हमने ऐसे ऊपर से फैब्रिक का डिज़ाइन दिया है उसमें वापस से मैंने बॉर्डर बनाया और ये ट्रायंगल वाले डिज़ाइन। तो इस तरह से आपको करना है ना डिज़ाइनिंग आपके पेंटिंग को। और यहाँ पे फिर कचनी, ये कचनी फिर वापस से आपको याद करनी है। कचनी जो थी, जब भी आप डिज़ाइन को हैचिंग टेक्निक से भरोगे या फिर जिस इस तरह के जो लाइन फाइन लाइन से भरते हैं तो उसे कचनी कहते हैं। तो इस तरह से वापस हम यहाँ लोटस ऐड करते हैं तो थोड़ा वो लोटस थीम्ड भी हो गया ना, Elephant एंड लोटस आप कह सकते हैं। तो इस तरह से दूसरी तरफ भी हमें खींचना है। ऐसे एकदम से स्टाइलिश होना चाहिए आपका डिज़ाइन, थोड़ी लचक होनी चाहिए आपके डिज़ाइन में, तो वो ज़्यादा सुंदर दिखता है। और वापस से यहाँ पे डॉट डॉट, ये क्योंकि हम भरनी करने वाले हैं तो भरनी में भी ऐसे छोटे-छोटे पैटर्न्स बनाते हैं। आप यहाँ पे फ्लोरल पैटर्न्स भी बना देते हो क्योंकि पूरी तरह से हम कलर भरेंगे। तो ये जो है ना डिज़ाइंस, ये वाइट वाइट दिखेंगे ये डॉट्स, और बहुत बहुत सुंदर दिखेगा जब ये पूरी तरह से बन जाएगा। तो तो ये डॉट्स को आपको कोने-कोने में बिल्कुल पैटर्न की तरह डालना है। तो ये पूरी तरह से हो गया। अभी यहाँ पे हम आईज़ बनाएंगे। आईज़ जो है बिल्कुल ऐसे लंबी सी बनाते हैं Mithila आर्ट में, और आपको एकदम से ह्यूमन आई जैसा लगेगा। एनिमल्स में भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। और इन सब के चक्कर में इतनी एक्साइटेड थी Elephant बनाने के चक्कर में कि मैं बॉर्डर डिज़ाइन तो भूल ही गई। तो इसीलिए अब मैं स्टार्ट करूँगी बॉर्डर डिज़ाइन। यूजुअली मैं सबसे पहले बॉर्डर कंप्लीट करके वापस फिर आ, कोई मेन थीम जो है अपना अंदर का बनाती हूँ, पर अभी हम बिल्कुल बॉर्डर स्किप कर दिया हमने, मैं भूल गई। तो इस तरह से हम सिंपल ही बॉर्डर रखा है, बट बिल्कुल यूनिक है तब भी। इस तरह से आपको कर्व से, दोनों तरफ से कर्व्स बनाने हैं और ऐसे गोल बना देना है ऊपर और नीचे, और ऊपर जो है ऊपर की तरफ आपको ऐसे फ्लोरल पैटर्न जैसा बनाना है। सेम टू सेम रिपीट करना है। हमेशा याद रखो कॉर्नर से स्टार्ट करना हमेशा बॉर्डर, तो आपका परफेक्ट बनेगा, क्योंकि कॉर्नर से वो आगे की तरफ जाएगा तो कॉर्नर आपका परफेक्ट आएगा। तो ये बॉर्डर बनने के बाद इस तरह दिखेगा, सिंपल सा बॉर्डर। अभी चूंकि ये Elephant ना बिल्कुल ऐसे आपने बीचों बीच पेपर के बनाया तो ऐसे लग रहा था कि Elephant उड़ रहा है, पर वो उड़ तो रहा नहीं है, तो इसीलिए हम ये थोड़ा ऐसे सेमी सर्कल से ज़मीन बनाते हैं या ग्राउंड बनाते हैं हमेशा Mithila आर्ट में। एकदम सिंप्लिसिटी है इस आर्ट में, लेकिन आप देखो एक्सप्रेशन पूरी तरह से हर चीज़ को अच्छे से एक्सप्रेस किया जाता है सिंपल वे में। तो sketch बन गया है, एकदम से सूख जाना चाहिए sketch, आपको ये ध्यान देना है पूरी तरह से आपका पेंट ड्राई है ब्लैक वाला, और फिर हम भरना शुरू करेंगे। और मैंने चुना एकदम से डार्क Purple। जब भी आप भरनी करो और डार्क कलर यूज़ करो तो ये छोटे-छोटे डॉट्स और ज़्यादा हाईलाइट होते हैं, एकदम वाइट अच्छे दिखते हैं, तो इसलिए मैंने एकदम से डार्क कलर का इस्तेमाल किया है यहाँ पे, डार्क Purple। और आपको ये देख के अचर अचरज हो रहा होगा कि Purple कलर कर रहे हैं हम Elephant के अंदर। ये आप बिल्कुल कर सकते हो। Mithila आर्ट में कलर्स की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, आप क्रिएटिव हो सकते हो और Elephant को ब्लू, रेड आपके मनचाहे कलर में बना सकते हो। ज़रूरी नहीं कि Elephant अगर ग्रे है या you know एक सर्टन कलर है किसी भी एनिमल का तो वैसे ही आपको बनाना है। आप आपके मनचाहे कलर्स का इस्तेमाल कर सकते हो। अभी यहाँ हम कर रहे हैं कचनी, पर हम कचनी कर रहे हैं Orange कलर से।
तो कचनी में भी आप कलर का चेंज कर सकते हो, जैसे हमने पहले ब्लैक में ज़्यादा कचनी की, अभी हम यहाँ कर रहे थे ऑरेंज से। सेम टू सेम हम हर लोटस के पेटल्स में कचनी करेंगे। स्लैंट कचनी करनी है, इसको हम कहते हैं तिरछी कचनी। तो इस तरह से स्लैंट कचनी करनी है आपको पेटल्स में। एक एक पेटल मैंने छोड़ दिया है दूसरे कलर के लिए। तो जब दो कचनी को मिलाकर हम करते हैं तो खूबसूरत दिखता है वो, इसीलिए। और वापस सेम टू सेम ये कचनी हम यहाँ पे भी कर रहे हैं ऑरेंज से बॉर्डर में। वापस इसको मैं एक छोड़कर एक कर रही हूँ, या फिर आप ऐसे कह सकते हो जो जितने भी डायरेक्शन जिनका सेम है उसमें एक कलर भरना है आपको ऑरेंज। तो यहाँ पे मैंने ऑरेंज का इस्तेमाल किया है। ज़्यादा कलर्स हम यूज़ नहीं कर रहे हैं इस पेंटिंग के लिए, तो अभी तक हमने दो कलर का इस्तेमाल किया है, ब्लैक को मिलाकर तीन। वापस मैंने यहाँ पे डार्क Purple से फेस में भी किया है। आपको सिर्फ यहाँ ध्यान देना है आईज़ के ऊपर जो आईब्रो बनाया उसको मैंने डबल लाइन कर लिया ताकि वो वाइट लाइन जैसा दिखे, वरना वहाँ पे क्या हो जाएगा, बहुत डार्क कलर है तो आपकी आईज़ नहीं दिखेगी, और आईज़ जो है किसी भी चीज़ की हाईलाइट होती है तो वो हमें ज़रूर दिखाना है, इसलिए मैंने आईब्रोज़ को थोड़ा डार्क कर लिया डबल लाइन से, you know not dark but double line से कर लिया ताकि वो हाईलाइटेड रहे। अब मैंने इस्तेमाल किया है Pink का, एकदम से ये ब्राइट रानी कलर आपका हो तो उस तरह का Pink है। रानी थोड़ा रानी कलर और थोड़ा डार्क हो जाता है, बट ये थोड़ा सा लाइट है, उसमें Pink है, नाइस एंड ब्राइट Pink का ऑरेंज के साथ कॉम्बिनेशन। ऑरेंज के साथ रेड भी बहुत सुंदर कॉम्बिनेशन होता है, बट इस बार मैं कुछ अलग ट्राई करना चाहती थी इसीलिए मैंने Pink लिया है। एकदम से बहुत प्यारा लग रहा है ये ऑरेंज और Pink साथ में। तो इस तरह से आप ना रफ पे एक बार कलर कॉम्बिनेशन टेस्ट भी कर सकते हैं कि किस कलर के साथ क्या अच्छा लग रहा है। वापस कचनी, और आप यहाँ पे देखना कि जब भी मैं कलर से कचनी कर रही हूँ ना तो चारों तरफ बॉर्डर को एक स्ट्रॉन्ग लाइट से लाइन से हाईलाइट कर देती हूँ। वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके कचनी में। ये जो है ना एकदम से एक थिक लाइन चारों तरफ आप जैसे देंगे ना आपका वो कचनी उभर कर आ जाएगा। देखो इस तरह से हमने कचनी कर ली और चारों तरफ से हाईलाइट कर दिया। सेम टू सेम कमल में भी किया, जब पेटल्स में किया तो आउटलाइन जो है एकदम से जो एज टच करेगा आपके ब्लैक ब्लैक लाइन से वो आपको हाईलाइट करनी है। वही Pink कलर यहाँ कान में इस्तेमाल किया ताकि वो थोड़ा पॉप आउट करे। कलर्स का मैंने जैसा बोला उतना रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो आप एकदम से आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं, आपके पेंटिंग्स को सुंदर बना सकते हैं। वापस यहाँ कचनी किया और हाईलाइट कर दिया आउटसाइड आउटलाइन को, यहाँ भरनी। तो आप जैसा मैंने आपको शुरू में समझाया, कचनी और भरनी को मिलाकर Mithila आर्ट बनता है। कोई भी Mithila आर्ट इन दोनों को मिलाकर बनता है, या तो सिर्फ कचनी या फिर मिक्स ऑफ कचनी एंड भरनी। तो इस तरह से यहाँ पे हमने हाफ भरनी किया, बीच में छोटा सा वाइट अगर आप डॉट छोड़ देते हो तो वो हो गया हाफ भरनी। इस तरह से ब्लैक कलर इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, यहाँ पे पूरी तरह से भरनी कर रहे हैं, तो यहाँ पे कलर से भर दिया तो उसे भरनी कहते हैं।
और यहाँ भी हम वापस ऑरेंज कलर भर रहे हैं ये छोटे छोटे डिज़ाइंस में, क्योंकि ऑरेंज जो है वो अच्छा कलर दिखेगा, ब्राइट कलर। हमेशा ये भी देखना, ध्यान देना कलर कॉम्बिनेशन में लाइट और डार्क कलर का कॉम्बिनेशन रखना, तो उससे आपका डिज़ाइन उभर के आएगा। यहाँ पे पूरी तरह से भरने किया, जो Pink बनाया था ट्रायंगल्स में वो हाफ था। यहाँ पे वापस ऑरेंज, तो ज़्यादा कलर्स अभी तक देखो ज़्यादा कलर्स हुए नहीं है, सिर्फ ब्लैक, Pink, Orange और Purple. वापस ऑरेंज का यहाँ पे ज़मीन में भी हम कचनी कर रहे हैं, सिर्फ आउटलाइन हमने वापस से डार्क किया। एक और कलर ऐड किया मैंने Green, तो यहाँ पे ये मेहंदी Green अगर आप कह सकते हो या ऑलिव Green जो है ये कलर है मेरा, और उसको हम चारों तरफ वापस से हाईलाइट करके एंड then कचनी, इसको दोनों तरफ से तिरछी कचनी। और यहाँ पे मैंने जो स्टेम है उसको पूरी तरह से भर दिया है। तो लगभग हमारा Elephant होने ही जा रहा है, बस लास्ट कलर ये Green से हम थोड़ा और हाईलाइट कर रहे हैं। तो लोटस के जो पत्ते हैं उसमें कचनी और जो डंठल है उसमें Green कलर, वापस यहाँ पे भी कचनी Green से। थोड़े Green के एलिमेंट्स हम Elephant के अंदर भी डाल रहे हैं, जो बाकी बची स्पेस है इसमें भी हमने भरनी कर दिया और इसके बैकग्राउंड में हमने कचनी कर दिया। सो हमेशा कचनी एंड भरनी का कॉम्बिनेशन। इसमें मैंने स्टार्ट किया है तिरछी कचनी से, स्लैंट कचनी जो है, और उसको वापस ऊपर से चेक जैसा जब बना देंगे तो वो हो जाती है दोहरी कचनी। यहाँ पे थर्ड कचनी इसको बोलते हैं, स्ट्रेट लाइन वाली कचनी होती है वो थर्ड कचनी होती है। तो इस तरह से अलग-अलग तरीके की कचनी है सेम। अब देखो लाइंस के टेक्निक से ही अलग-अलग तरीके से हम भर रहे हैं डिज़ाइन को, और इस तरह से हमारा पूरी तरह से पेंटिंग कंप्लीट है Green से। और ये सूख चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट, सूखा हुआ आपको चेक करना है। एंड then मैं क्या कर रही हूँ, बैकग्राउंड की तैयारी कर रही हूँ। तो बैकग्राउंड के लिए सबसे पहले मैंने आ, ना लाइंस लाइंस स्लैंट लाइंस पूरी तरह से चारों तरफ एकदम हल्के पेंसिल से करना है आपको, वो सिर्फ आपका रेफरेंस पॉइंट होगा क्योंकि हम एक बढ़िया सी इंटरेस्टिंग बॉर्डर बनाने वाले हैं। तो इस तरह से चारों तरफ आपको लाइन लाइन खींच लेना है इस तरह से स्केल से, एंड वापस उसको क्रॉस करना है ताकि आपका ना स्क्वायर स्क्वायर जैसा बन जाए पूरी तरह से पैटर्न आपके बैकग्राउंड के लिए। और उसी स्क्वायर के अंदर हम डिज़ाइन बनाएंगे, इसीलिए वो इम्पॉर्टेंट है कि आप इस तरह से स्क्वायर स्क्वायर चारों तरफ बना लो। और जहाँ पे आपका मीट हो रहा है वहाँ से आपको, मैंने यहाँ पे Chrome Yellow का इस्तेमाल किया है, उस तरह से आपको ऐसे छोटे-छोटे फूल बनाने हैं। सबसे पहले ऐसे गोल बीच में करके छोटे-छोटे सर्कुलर पैटर्न्स, और उसी के ऊपर और ज़्यादा पैटर्न्स को सर्कल में पूरी तरफ से बनाना है। यही है हमारा बैकग्राउंड का पैटर्न। आप जैसे जैसे देखोगे ये सर्कल्स प्यारा लग रहा है, उसके ऊपर वापस से ऐसे फ्लोरल पैटर्न में सर्कल वापस, तो जितने भी फ्लोरल पैटर्न्स हैं आपको सर्कल के डिज़ाइन में बनाने हैं और ये आपका बैकग्राउंड का डिज़ाइन बन जाएगा। तो ऐसे चार पांच एक एक करके आप चारों तरफ बना दो, जब तक वो मिल ना जाए एक दूसरे से वो सर्कल्स, तब तक आप बनाते रहो बैकग्राउंड इस तरह से, है ना। अब देखो यहाँ पे सट सटने वाला है बिल्कुल, तो इस तरह से आप बना के एंड कर सकते हो। इतने बड़े बड़े आपको सर्कल्स बनाने हैं।
और आपको कंटिन्यू करना है, पूरी तरह से जो ब्लैंक स्पेस है उसको भरना है इसी सर्कल से। अब वापस हम दूसरे इस पॉइंट पे आएंगे, है ना, और वो कंटिन्यू करेंगे हम जब तक वो एक दूसरे से पूरा चिपक ना जाए वो सर्कल। थोड़ा सा एक दो लाइन ऊपर नीचे भी होगा, बढ़ेगा तो चलेगा। अब इस सब हिडन स्पॉट्स के लिए, हिडन स्पॉट्स के लिए इस तरह से आप डिज़ाइन कर सकते हो कि आप एक इमेजिन कर सकते हो कि कहाँ से आपका सर्कल स्टार्ट होगा और वापस से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। तो जैसे ये जो हिडन स्पॉट्स का मतलब हो गया, जो आपके पॉइंट, जो मीटिंग पॉइंट आपके ड्राइंग के पीछे होने वाला है, तो वो आप एग्जैक्टली तो प्लान नहीं कर सकते। तो इस तरह से आप पेंसिल से भी थोड़े सर्कल डिज़ाइन बना के उसके ऊपर से पेंट भर सकते हो, ये भी आप कर सकते हो। अगर आपको अंदाज़ा नहीं मिल रहा है कहाँ एग्जैक्टली, तो हल्का सा सर्कल सर्कल जैसा ना ऐसे रिपीटेड सर्कल्स बना लो पेंसिल से और उसके ऊपर ये डिज़ाइन फेर दो, और जहाँ भी गैप है उसके अंदर वापस से ये डिज़ाइन भर दो। छोटे छोटे आपको एकदम से फ्लोरल पैटर्न बनाने हैं, बारीक जितना काम करोगे उतना सुंदर लगेगा आपका डिज़ाइन, उतना प्यारा दिखेगा। तो ये हो गया। इस तरह से देखो भर, भरने के बाद आपका कैसे लोटस एकदम से उभर गया है, एकदम से आपका जो Elephant है वो भी उभर के दिख रहा है। तो ये बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। यहाँ पे देखो वापस से मैं पेंसिल से हल्के से इस तरह से सर्कल पैटर्न बना रही हूँ और वापस से उसमें भरने वाली हूँ। तो ये लगभग इसी तरह से आपको पूरा बैकग्राउंड कम्प्लीटली भर देना है। जैसे जैसे आप करेंगे वैसे वैसे वो सुंदर दिखता जाएगा, आपका डिज़ाइन उभर के आ जाएगा। और देखो करने के बाद लास्ट में हम आई बनाते हैं, हमेशा Mithila आर्ट में लास्ट में आई बनाते हैं। तो आई बनाने के बाद बिल्कुल पेंटिंग आपकी इतनी सुंदर सी ऐसी दिखने वाली है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thanks for watching.